हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग। चलिए आते हैं क्वेश्चन, एक समान आवेशित गोलीय चालक कोश के कारण विद्युत विभव ज्ञात करो। मैं Golden Sir आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं आपका ये सबसे सुंदर सा चैनल Golden Sir पर। तो चलिए, अगर आप इस चैनल पर नए आते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को शेयर कर दें, ठीक है। तो क्वेश्चन जो है यह है क्वेश्चन, एक समान आवेशित गोलीय चालक कोश के कारण विद्युत विभव ज्ञात करना है। और देखिए दोस्तों, ये क्वेश्चन जो है चैप्टर गॉस का प्रमेय से है और ये क्वेश्चन भी बहुत सुंदर है। इस क्वेश्चन से हमें ये नॉलेज मिलेगा कि किस प्रकार हम विद्युत विभव निकाल लेते हैं इंटीग्रेशन से, ठीक है। तो welcome और सभी का स्वागत करते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन ये जो है बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है भाई। अब यहाँ पर हम जो शुरू करने से पहले कुछ मानना पड़ेगा कि माना कि माना कि कैपिटल आर त्रिज्या का कोई गोलीय चालक कोश है। माना कि कैपिटल आर त्रिज्या कोई गोलीय गोलीय चालक कोश है जिस पर प्लस क्यू आवेश समान रूप से फैला हुआ है, समान रूप से फैला हुआ है, ठीक है। हमें चालक के पृष्ठ से बाहर, पृष्ठ से बाहर पृष्ठ पर और पृष्ठ के अंदर, पृष्ठ के अंदर विद्युत विभव ज्ञात करनी है। विद्युत विभव ज्ञात करनी है। बहुत ही मस्त क्वेश्चन है, पूरा एंजॉय के साथ पढ़ना है आप लोगों को। Welcome, स्वागत है सभी को मेरा शानदार चैनल Golden Sir पर, ठीक है बच्चों। तो ध्यान से देखिए, एक समान आवेशित गोलीय चालक कोश के कारण विद्युत विभव निकालना है। माना कि आर त्रिज्या कोई गोलीय चालक कोश है जिस पर प्लस क्यू आवेश समान रूप से फैला हुआ है। हमें चालक के पृष्ठ से बाहर, पृष्ठ पर और पृष्ठ के अंदर विद्युत विभव ज्ञात करना है। लिख लीजिए। अब यहां पर जो है हम केस फर्स्ट लेंगे, मिटाते हैं।
केस फर्स्ट, पृष्ठ से बाहर, पृष्ठ से बाहर उत्पन्न विभव, पृष्ठ से बाहर उत्पन्न विभव निकालना है तो जब small r greater than capital R, मतलब ये आपका गोला है जिसकी त्रिज्या कैपिटल आर माने हैं, और ये जो है बाहर में जो गोला है जिस पर हमको बाहरी गोला काल्पनिक किए हैं, यहाँ पर हमको जो है विभव निकालना है पृष्ठ से बाहर। इस पर प्लस चार्ज फैला हुआ है समान रूप से, प्लस क्यू चार्ज, ठीक है। एक बार पृष्ठ के बाहर निकालेंगे, एक बार पृष्ठ पर निकालेंगे और एक बार पृष्ठ के अंदर निकालेंगे, ठीक है। तो जब small r greater than capital R, यानी जब ये ब-, ये यहाँ पर हम निकाल रहे हैं विभव, उस स्थिति में क्या कंडीशन होता है वो देखिए। तो एक फॉर्मूला आप लोग को याद होगा विद्युत तीव्रता की का क्या होता है, विद्युत तीव्रता से ई बराबर होता है one by four pi epsilon naught Q by R square. किसी बिंदु आवेश का उत्पन्न तीव्रता क्या होता है, one by four pi epsilon naught Q by R square. चूंकि ई बराबर होता है minus D V by D R, विभव प्रवणता के सूत्र से, विभव प्रवणता से ई बराबर minus D V by D R होता है, विभव प्रवणता का सूत्र होता है ये। या डी वी बराबर क्या हो जाएगा, या डी वी बराबर हो जाएगा minus E D R, D V बराबर माइनस ई डी आर, या डी वी बराबर ई का मान कितना, तो one by four pi epsilon naught Q by R square into में डी आर। दोनों तरफ समाकलन लगा देना है। अब समाकलन लगाने पर इंटीग्रेशन डी वी बराबर integration one by four pi epsilon naught Q by R square D R. Integration कहाँ से कहाँ तक करना है, तो अनंत से आर तक, अनंत से आर तक इंटीग्रेट कर देना है।
लिख लिए, अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से लिखिएगा। इस चित्र का भी तो काम नहीं है, मिटा देते हैं। तो डिफ्रेंशिएशन डी वी का इंटीग्रेशन हो जाएगा भी, और इसमें जो कांस्टेंट है वो आपको ये कांस्टेंट है पूरे, तो Q by four pi epsilon naught बाहर ले लीजिए, इंटीग्रेशन अनंत माइनस बाहर में है, अनंत से आर बटे वाला आर इसका ऊपर ले जाएगा तो R power minus two D R, या भी बराबर minus Q by four pi epsilon naught. Integration का यह रूल है, पावर जितना रहेगा उसमें एक जोड़ेंगे उतना भागा देंगे, ठीक है। या v बराबर minus Q by four pi epsilon naught, R का पावर माइनस वन बटा माइनस वन अनंत से आर, लिख लीजिए, मिटाते हैं इसको। या v बराबर ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, Q by four pi epsilon naught, R के पावर माइनस वन है तो बटा हो जाएगा वन बाय are, और इंटीग्रेशन अनंत से आर। अब जो है इंटीग्रेशन का क्या रूल है, पहले अपर लिमिट बिठाएँगे यहाँ पर, घटा देके लोअर लिमिट बिठाएँगे, ठीक है। तो या भी बराबर क्या लिखेंगे, Q by four pi epsilon naught one by R घटा में वन बाय अनंत। किसी के बटे में अगर अनंत रहता है उसका मान हो जाता है जीरो, एक का अनंत टुकड़ा करेंगे तो क्या होगा जीरो। तो या भी बराबर Q by four pi epsilon naught into one by R घटा में जीरो, मल्टीप्लाई कीजिएगा one by four pi epsilon naught into में क्यू बाय are, लिख दीजिए। तो यह जो मान हुआ, यह मान पृष्ठ के बाहर, पृष्ठ के बाहर उत्पन्न विभव के लिए आवश्यक है, ठीक है, लिख लीजिए। यानी विभव का सूत्र हो गया one by four pi epsilon naught Q by R. इससे स्पष्ट क्या होता है, विभव भी जो है वो दूरी के साथ चेंज होता है। दूरी बढ़ाने पर विभव घटेगा, दूरी घटाने पर विभव बढ़ेगा, ठीक है। भी समानुपाती one by R. Case second लेते हैं, गोले के पृष्ठ पर उत्पन्न विभव। अब चूंकि गोला के त्रिज्या क्या है, कैपिटल आर है, तो इसलिए स्मॉल are की जगह क्या बिठा देंगे, कैपिटल आर। तब भी का मान क्या हो जाएगा, v का मान हो जाएगा one by four pi epsilon naught Q by capital R. ये हो जाएगा पृष्ठ पर उत्पन्न विभव। ठीक है, केस थर्ड लेते हैं। पृष्ठ के अंदर उत्पन्न विभव, पृष्ठ के अंदर विद्युत तीव्रता बराबर जीरो। अब चूंकि E बराबर होता है minus D V by D R, या D V by D R बराबर क्या हो जाएगा, जीरो, क्योंकि तीव्रता तो गोले के अंदर जीरो होता है, तीव्रता जीरो हुआ तो D V by D R zero. अब इसका मतलब हुआ कि डी वी बराबर जीरो इंटू डी आर, या इंटीग्रेशन डी वी बराबर integration zero into D R. D V का इंटीग्रेशन क्या हो गया, वी, और इंटीग्रेशन जीरो डी आर मतलब क्या, जीरो का इंटीग्रेशन क्या होता है, कांस्टेंट। यानी किसी गोले के अंदर जो है तीव्रता तो शून्य होता है, लेकिन विभव जो होता है वो क्या होता है, नियत होता है। यानी इससे स्पष्ट होता है कि जो गोला के पृष्ठ पर विभव होता है वही पृष्ठ के अंदर भी होगा, नियत रहता है, फिक्स होता है, चेंज नहीं होता है। यानी अगर किसी गोला के पृष्ठ पर विभव है one by four pi epsilon naught Q by बड़ी आर, तो इसका मतलब है केंद्र पर भी विभव उसका मान वही होगा जो कि आपको पृष्ठ पर होगा। समझ में आया बात? क्योंकि यहाँ पर जो है केंद्र पर विभव जो होता है, इसके अंदर जो विभव होता है गोले के अंदर, वो क्या होता है, कांस्टेंट होता है। कहीं पर ले लेंगे, कहीं पर, यहाँ ले, यहाँ ले, कहीं पर भी ले, तो विभव का वैल्यू जो होगा वो फिक्स होगा, क्योंकि ये समविभवी पृष्ठ की तरह व्यवहार करेगा। इसलिए हर बिंदु पर विभव क्या होगा, समान होगा। तो जो गोला के पृष्ठ पर विभव होगा वही पृष्ठ के अंदर होगा। लेकिन जैसे ही हम बाहर निकलते हैं, इससे बाहर दूर जाते हैं, उस स्थिति में विभव का जो है दूरी के सापेक्ष उसका मान घटते जाता है। जैसे जैसे दूरी हम बढ़ाते जाते हैं विभव का मान घटते जाते हैं, और जैसे जैसे दूरी कम करते हैं विभव का मान जो है आपको बढ़ते जाता है। ठीक है, लेकिन जब पृष्ठ पर आते हैं तो विभव का मान जो रहता है वही पृष्ठ के अंदर हो जाता है, क्योंकि इसके अंदर जो है तीव्रता तो होता नहीं है। गोले के अंदर तीव्रता नहीं होने के कारण विभव जो है नियत हो जाता है, और जो उसके पृष्ठ पर होता है वही पृष्ठ के अंदर होता है। इसीलिए इसका जो ग्राफ बनेगा, इसका ग्राफ बना देते हैं कि किस प्रकार से विभव जो है चेंज होगा, उसको आप लोग देख सकते हैं। ठीक है, तो इसका ग्राफ देख लीजिए। ये आपको हो गया भी का और ये हो गया आपको दूरी का। ठीक है, तो जब आपको दूरी जीरो था तो विभव भी था, यानी केंद्र पर विभव भी था। ठीक है, मान लेते हैं यहाँ पर क्या है, भी है। ठीक, उसके बाद जाकर के जब त्रिज्या कैपिटल आर लेते हैं उस स्थिति में भी आपका विभव वही था, घटा नहीं। क्यों? क्योंकि जो आपके गोला के पृष्ठ पर होता है विभव वही पृष्ठ के अंदर होता है। तो यहाँ पर ए, यहाँ पर जो विभव है वही विभव यहाँ पर है। विभव त्रिज्या जीरो होने पर भी विभव आपको नियत है, और त्रिज्या आर होने पर विभव भी ए है। और उसके बाद जैसे जैसे हम दूरी बढ़ाते हैं पृष्ठ से बाहर, यहाँ तक तो पृष्ठ हो गया, यहाँ तक तो पृष्ठ हो गया। अब जैसे ही दूरी बढ़ाते हैं उस हिसाब से विभव का मान घटते जाता है। ठीक है, यहाँ पर हम लिख सकते हैं भी समानुपाती वन बाय are. ये ग्राफ हो गया। दूरी बढ़ाने पर विभव का मान घटेगा, लेकिन यहाँ से यहाँ तक जो है विभव नियत होगा। यहाँ, यहाँ से यहाँ जो है वो गोला के अंदर हो गया और यहाँ जो है गोला के पृष्ठ पर हो गया, इसीलिए यहाँ तक तो विभव नियत रहेगा, उसके बाद विभव जो है घटते जाएगा। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन था, ध्यान से इसको समझ जाइए। और इस पर जो है आपको ग्राफ में भी कोई दिक्कत होगा तो बोलिए। अगर देखिए यहाँ पर जो है ये अंदर का बात है, तो अंदर में भी विभव भी है और आर त्रिज्या पर विभव भी है, यानी जो विभव यहाँ पर है वही विभव यहाँ पर है, इसलिए ग्राफ क्या हुआ, सीधा हुआ। उसके बाद जैसे जैसे दूरी बढ़ाए तो विभव घटे गया, इसलिए दूरी बढ़ाने के साथ विभव घटाते गए। ठीक है, तो इसका जो है चेंजिंग जो है भी का वो क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है दूरी का, तो भी समानुपाती वन बाय are. ठीक है, लिख लीजिए।
एक और क्वेश्चन है, बिंदु आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र तथा कुलाम का नियम प्राप्त करो। बिंदु आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र और कुलाम का नियम प्राप्त करना है। मिटा देते हैं इसको। बिंदु आवेश के कारण, बिंदु आवेश के कारण, बिंदु आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र तथा कुलाम का नियम प्राप्त करो। विद्युत क्षेत्र तथा कुलाम का नियम प्राप्त करो। अच्छा क्वेश्चन है, बहुत सुंदर क्वेश्चन है। बिंदु आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र तथा कुलाम का नियम प्राप्त करो। अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान समझिएगा। तो हम जो है एक गोलीय पृष्ठ की कल्पना करते हैं, आर त्रिज्या का गोलीय पृष्ठ की कल्पना करते हैं। जैसे मान लीजिए एक कल्पना किए, आर सॉरी इसके केंद्र पर जो है प्लस क्यू चार्ज रख दिए, इसकी त्रिज्या जो है वो आर है, इस डायरेक्शन में विद्युत तीव्रता जो है वो ई है और इसका जो है क्षेत्रफल जो है वो क्या है, डी ए है। चित्र बन गया। अब जो है यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं फ्लक्स की परिभाषा से। फ्लक्स की परिभाषा से डी फाई बराबर vector E dot vector D A. अब ई और डी ए दोनों सेम डायरेक्शन में है, या डी फाई बराबर हम यहाँ लिख सकते हैं ई डी ए और कॉस थीटा, तो थीटा तो यहाँ क्या होगा, सेम डायरेक्शन में है तो जीरो, तो डी फाई बराबर E D A cos zero. और कॉस जीरो का मान जो होता है बच्चों वो आपको होता है एक, तो यानी डी फाई बराबर हो गया ई डी ए। ठीक है, डी फाई का मान क्या हो गया, ई डी ए। ये स्मॉल के लिए हुआ। पूरे पृष्ठ के कारण उत्पन्न फ्लक्स, पूरे पृष्ठ के कारण, लिख लीजिए वीडियो रोक करके, पूरे पृष्ठ के कारण, पूरे पृष्ठ के कारण उत्पन्न फ्लक्स। क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेशन लगाना पड़ेगा। इंटीग्रेशन डी फाई बराबर इंटीग्रेशन ई डी ए। संपूर्ण का बात हो रहा है इसलिए इसमें ये लगाना पड़ता है कि संपूर्ण के लिए हो रहा है, संपूर्ण इंटीग्रेशन। तो डी फाई का इंटीग्रेशन फाई हो गया, ई डी ए का इंटीग्रेशन ए हो गया। इसको एक मान लेते हैं, सॉरी यहाँ पर ए जो है वो क्या है, इसका एरिया हो जाएगा, ये गोला है, गोला क्षेत्रफल क्या होता है फोर पाई आर स्क्वायर, या फाई बराबर E into four pi R square. अब इसको एक मान लीजिए, गॉस के प्रमेय से, गॉस के प्रमेय से फाई बराबर होता है क्यू बाय एप्सिलॉन नोट, और इसे हम दो मान लेंगे, लिख लीजिए। अब ये दोनों फाई है तो इसका मान अगर ये आपस में बराबर तो ये भी बराबर होगा। समीकरण एक और दो से करते हैं, समीकरण एक और दो से तो ई ए बराबर क्या हो जाएगा, Q by epsilon naught, sorry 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 E into four pi epsilon naught ना, E into four pi R square, E into four pi R square क्या, क्यू बाय एप्सिलॉन नोट, या ई बराबर क्या हो जाएगा Q by four pi R square epsilon naught, या ई बराबर हो गया one by four pi epsilon naught into में क्यू बाय आर स्क्वायर. ये तीव्रता निकल गया, लिख लीजिए। अब जो है अगर मान लीजिए परीक्षण आवेश जो है गोला के पृष्ठ पर है, यदि परीक्षण आवेश क्यू नोट गोला के पृष्ठ पर है तब एफ बराबर आवेश गुना विद्युत तीव्रता, या एफ बराबर आवेश तो ये हुआ, विद्युत तीव्रता का मान क्या, तो one by four pi epsilon naught into में क्यू बाय आर स्क्वायर. तो इसको अगर हम लिखते हैं तो एफ बराबर one by four pi epsilon naught Q into Q naught by R square हो गया। तो ये जो मान निकला है ये कुलाम का नियम है, यह कुलाम का नियम है। तो किसी बिंदु आवेश के कारण कुलाम का नियम जो हो गया वो हो गया one by four pi epsilon naught Q Q naught बटे आर स्क्वायर। ठीक है बच्चों, तो ये चैप्टर गॉस का थ्योरम करीब करीब ओवर हो चुका है। हम लोग जो है नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे विद्युत विभव। ठीक है, तब तक जय हिंद, ऑल द बेस्ट। और अगर आप लोग को वीडियो में दिक्कत होता है तो आप लोग जो है पिछले वाला वीडियो भी देख लें तो आपको कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। ठीक है, take care, all the best.